पहाड़ों के बीच रहता था एक बहादुर लड़का राहुल। उसे रोमांच बहुत पसंद था। एक दिन जंगल में खेलते हुए उसे एक पुराने नक्शे का टुकड़ा मिला। नक्शे पर एक ऊंचे पहाड़ और उसके नीचे एक लाल एक्स का निशान बना हुआ था। राहुल को लगा कि शायद ये किसी खजाने का नक्शा है। वह रोमांच से भरकर पहाड़ की चढ़ाई करने लगा। राहुल घंटों चढ़ता रहा, रास्ते में पेड़ों से गुजरा और पत्थरों को पार करता रहा। आखिरकार वह एक्स के निशान वाली जगह पर पहुंचा। वहां एक गुफा का मुंह था। राहुल थोड़ा डरता हुआ गुफा के अंदर गया। गुफा के अंदर अंधेरा था, लेकिन राहुल ने हिम्मत नहीं हारी। धीरे धीरे चलते हुए उसने दूर एक चमकती हुई चीज देखी। पास जाकर देखा तो वह एक खूबसूरत लकड़ी का डिब्बा था। राहुल ने उसे खोला और अंदर एक चमकती हुई गेंद देखकर हैरान रह गया। यह कोई साधारण गेंद नहीं थी, बल्कि जादुई गेंद थी। जब राहुल ने उसे छुआ तो गेंद से आवाज आई, मुझे किसी रोमांच पर ले चलो।